दोखरे हट्या कांट से फैली संसनी घर में सो रहे दादा और पौतरी की पीट-पीट कर हत्या हुई पूरा मामला जन्पत मैनपुरी के थाना कुरावली छेत के गाम नौरंपुनिवासी 75 वर्सिय रामचंद्र पूत्र लश्मर सिंग साख के अपनी विवाहित पौत्री 22 वर्सिय सोनी पूत्री सिसुपार सिंग के साथ घर में सोय हुए थे रात में किसी समय अग्यात लोगों ने उनके पीट-पीट कर मार डाला तड़के के आंगन में पास बने चुलहे के पास दादा रामचंद्र का सौब पड़ा मिला वहीं आंगन के पास पड़ी चार पाई पर सोनी का अर्ध नंग्न सौब पाया गया सुचना के बाद मौके पर पहुची पुलीस में जास परताल में जुटी हुई है मितक सोनी की साधी एटा के जरत पूर थाना छेतर के ग्राम नगला उमेद निवासी संतोस खुमार से हुई थी लेकिन चार माह से सोनी अपने गाउं में ही दादा के पास रह रही थी घटन सुचना के बाद मौके पर पहुची पुलीस में दोनों के सौल कुकबजी में लेकर पोस्ट माटम की दिए भीजा है और बरांडे में उनकी नातिन सो रही थी रामचंद जी को सब्सूट मारी गई है है उनको और गड़की के अलगला दवाय जाए जाए है यहां पंचादां पुर्ण कावई चल लए है और चाचा आ गया है तो उससे तहीं लेकर हम अगरम कावई करेंगा अगर देखा है अभी कुछ दो बोल नहीं रहे हैं अभी देखे से जल्म बाची हुई है अब गड़का कान निकल का लाए है